Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं साउथ इंडिया बैंक के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो बैंकिंग सेक्टर के अंदर अभी मतलब अगर देखोगे तो साउथ इंडिया बैंक के अंदर थोड़ा सा अगर देखा जाए तो इनिशियली थोड़ा सा पीछे अगर जाओगे तो आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम्स नजर आएंगी। कंपनी की सिचुएशंस अच्छी नहीं थी, एनपीएस वगैरह काफ़ी ज़्यादा था जैसे बहुत सारे बैंक्स के थे, लेकिन यहाँ पे अलग से देखा जाए तो कंपनी की मैनेजमेंट भी बहुत ज़्यादा एफिशिएंट नहीं थी। बट अगर देखा जाए तो रिसेंट टाइम्स में इनकी मैनेजमेंट चेंज हुई है और बैंकिंग सेक्टर के अंदर अगर देखा जाए तो management plays a big role in मतलब कमिंग फ्यूचर में आपका क्या होने वाला है। तो इसलिए अगर देखा जाए तो बैंकिंग सेक्टर आप जब भी एनालाइज करो तो एक बार टॉप मैनेजमेंट को एक बार ज़रूर एनालाइज करना कि पहले उन्होंने कहाँ काम किया है, क्या उनकी स्पेशलिटी है, रिटेल में स्पेशल मतलब स्पेशलिटी है उनकी, ज़्यादा अच्छा काम करते हैं या कॉर्पोरेट में करते हैं, क्या चीज़ है, क्या है, सारी चीज़ें हम लोग को देखना होता है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो करंटली कंपनी अगर देखा जाए तो लोन्स के लिए अगर देखा जाए तो क्रेडिट मतलब पहले क्रेडिट कार्ड वगैरह बिजनेस के अंदर नहीं थे, 2022 में अगर देखा जाए तो क्रेडिट कार्ड के बिजनेस में आई है। फिर उसके बाद एमएसएमई लोन्स के अंदर काफ़ी ईज इन्होंने प्रोवाइड की और अगर देखा जाए तो 2 लाख तक के लिए लोन के लिए ऑटोमेशन प्रोसेस इन्होंने इंट्रोड्यूस किया और एमएसएमई के लिए हर ब्रांच को इन्होंने यहाँ पे ट्रेन किया है। एमएसएमई के अंदर अगर देखा जाए तो ग्रोथ पोटेंशियल काफ़ी है, तो इसलिए भी अगर देखा जाए तो ये कंपनी के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल साबित हो सकता है। और अल्टीमेटली अगर आज की डेट पे देखोगे तो पिछले कुछ समय से अगर देखा जाए तो कंपनी का कासा रेशियो इंप्रूव हुआ है, कॉस्ट ऑफ बोरोइंग इंप्रूव हुई है और भी अगर फैक्टर्स अगर देखोगे तो वो यहाँ पे हम लोग को इंप्रूव होते नजर आ रहे हैं। तो अगर देखा जाए तो company is on the verge of improving, तो ये एक अच्छी चीज़ है। अब यहाँ पे मार्केट कैप की बात की जाए तो 7,000 करोड़ के आसपास की एक छोटी बैंक यहाँ पे आपको नजर आएगी। अब इसके अलावा अगर आप लोग देखोगे आज के रेट पे कंपनी की वैल्यूएशन भी देख लो तो वो बहुत ज़्यादा नहीं है। मतलब अगर देखोगे तो यहाँ पे 6 की पी है और प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे 56% के आसपास की देखने के लिए मिलेगी। मतलब कहीं ना कहीं प्रॉफिट ग्रोथ से थोड़ा सा पीछे रह गई यहाँ पे कंपनी की हाँ प्राइस। और साथ ही साथ अगर यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी की सेल्स भी यहाँ पे बढ़ रही हैं, तो इसलिए हम लोग एटलीस्ट ये कह सकते हैं कि कंपनी की प्राइस आज जहाँ पे है उसके अगर देखा जाए कंपेयर किया जाए अर्निंग्स तो वो काफ़ी ऊपर है। तो मतलब एक यहाँ पे पोटेंशियल साइड हम लोग को यहाँ पे देखने के लिए अपसाइड देखने के लिए मिल सकता है अगर ये वैल्यूएशंस कैचअप करते हैं तो। अभी यहाँ पे अगर देखा जाए तो 3 साल के प्रॉफिट ग्रोथ से अगर कंपेयर किया जाए तो ट्रेलिंग 12 मंथ में थोड़ा सा गिरते नजर आ रहा है, बट मतलब स्टिल अगर देखा जाए तो 5% से बहुत या अच्छे 6 की पी से बहुत दूर है ये अर्निंग्स। तो अगर देखा जाए तो एक हम लोग को थोड़ा सा यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखने के लिए, प्राइस करेक्शन देखने के लिए मिल सकता है। प्राइस करेक्शन मतलब बोला जाए तो यहाँ पे अपसाइड पोटेंशियल प्राइस के अंदर नजर आ सकता है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो यहाँ पे डेफिनेटली सेल्स के अंदर ट्रेलिंग 12 मंथ में इंप्रूवमेंट हम लोग को देखने के लिए मिल रही है। 3 क्वार्टर के रिजल्ट आया है और उसमें ही कंपनी ने पिछले साल के रिजल्ट ऑलरेडी बीट कर लिए हैं अपने। साथ ही साथ यहाँ पे अगर नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए तो वो भी यहाँ पे इंक्रीज होते नजर आ रहा है। डिविडेंड एक बार देख लेते हैं कंपनी यहाँ पे पे करती है कि नहीं। आखिरी अगर डिविडेंड देखा जाए तो 2018-19 में देखने के लिए मिला था, बट इंप्रूवमेंट के बाद मैनेजमेंट चेंज होने के बाद 2023 में आखिरी बार इन्होंने यहाँ पे हम लोग को डिविडेंड पे किया, जो कि काफ़ी समय के बाद था। तो अभी के लिए फिलहाल अगर देखा जाए तो डिविडेंड यील्ड थोड़ा सा लोअर साइड पे ही देखने के लिए मिलेगी, बट बहुत ज़्यादा आप लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। अभी यहाँ पे बस एक तरह से कह सकते हो कि इंप्रूव होना कंपनी ठीक ही हुई है, रिजल्ट ठीक होना, इंप्रूव होना स्टार्टिंग पॉइंट पे। इसके बाद और भी अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने के लिए इन फ्यूचर मिल सकते हैं अगर ये चीज़ कंपनी अपना कीप अप करती है तो। एफ आई की होल्डिंग अगर देखी जाए तो यहाँ पे बढ़ी है, डी आई की होल्डिंग थोड़ी सी कम हुई है और पब्लिक की होल्डिंग आज भी यहाँ पे ज़्यादा है। वो एक थोड़ा सा कह सकते हो कॉज ऑफ कंसर्न है, क्योंकि अगर पब्लिक की होल्डिंग ज़्यादा है तो अल्टीमेटली मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा एफिशिएंट नहीं हो पाती है। तो हम लोग को वो चीज़ देखना होगा कि यहाँ पे मैनेजमेंट आने वाले समय में इंप्रूव हो और यहाँ पे और होल्डिंग्स यहाँ पे कंपनी की बढ़े, भले ही यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग ना हो, एफ I D I की होल्डिंग बढ़े तो वो हम लोग के लिए अच्छा रहेगा। बैंकिंग सेक्टर में देखो कैपिटल रेज करते करते प्रमोटर्स की होल्डिंग खत्म ही हो जाती है, कुछ केसेस में बहुत कम बच जात-, बचती हैं, जैसे 10-15% के आसपास। पी एस यू सेक्टर को छोड़ दो यहाँ पे। अभी के लिए यहाँ पे अगर देखा जाए तो इन वाले लेवल्स के नीचे यहाँ पे हम लोग को क्लोजिंग मिली है और उसके बाद अगर देखा जाए 50 EMA को क्लोज करने के बाद हम लोग को यहाँ पे 150 EMA पे फिलहाल अभी सपोर्ट लेते नजर आ रहा है। और इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो हम लोग को यहाँ पे एक प्राइस एक्शन वाला भी सपोर्ट नजर आ सकता है। तो यहाँ पे अभी फिलहाल के लिए हमें लगता है कि या तो मतलब अगर देखा जाए अगर इसको फॉल करना है, यहाँ से नीचे जाना, तो एक बार को पुल बैक लेके 50 EMA के आसपास ऊपर आएगी, उसके बाद ही नीचे आएगी। अदरवाइज यहाँ पे अगर इसको अपसाइड जाना है तो डायरेक्टली वी शेप रिकवरी नहीं मिलेगी, थोड़ा सा यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट करने का यहाँ पे एक बार कंसिडर करेगी, उसके बाद ही हम लोग को यहाँ पे किसी भी तरह का अपसाइड देखने के लिए मिलेगा। तो अभी बस यही चीज़ है कि बहुत ज़्यादा हम लोग को परेशान नहीं होना है, बहुत ज़्यादा हड़बड़ी में बाइंग नहीं करनी है, ये नहीं सोचना है कि मोमेंटम छूट जाएगा, प्राइस छूट जाएगा, यहाँ पे लोअर प्राइस छूट जाएगा, लोअर एंड छूट जाएगा, फोमो में हमने बाय कर लिया, उस चीज़ से अभी यहाँ पे थोड़ा सा बचना होगा। बस हम लोग को ये देखना है कि यहाँ पे एक बार को थोड़ा सा कंसोलिडेट करे मार्केट, कंसोलिडेट करने के बाद यहाँ पे हम लोग को अपसाइड देखने के लिए मिल सकता है। अभी के लिए देखा जाए तो हम लोग को मोमेंटम जो एक बार को दोबारा कंटिन्यूएशन में मिलेगा वो 34 के ऊपर देखने के लिए मिल सकता है। एक बार वीकली टाइम फ्रेम पे हम लोग देख सकते हैं कि कंपनी के ऑल टाइम हाई वाले फिगर्स क्या हैं और कहाँ पे थी कभी कंपनी। तो कंपनी अपने ऑल टाइम वाले फिगर पे ऑलरेडी है, तो ये एक बार कंसोलिडेट करने के बाद अपने ऑल टाइम वाले फिगर्स को ब्रेक करता है तो उसके बाद हम लोग को यहाँ पे फिर से यहाँ पे 20-25% तक का मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन वो तब होगा जब ये ऑल टाइम हाई वाले फिगर्स कंपनी यहाँ पे ब्रेक करे तब। इसके अलावा लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से हमसे पूछोगे तो बैंकिंग सेक्टर हमें थोड़ा सा ठीक लगता है, क्योंकि यहाँ पे एनपीएस अभी भी देखा जाए तो 2% के आसपास के हैं और ये एनपीएस अभी हमें लगता है कि और गिर सकते हैं, तो मतलब एक तरह से एफिशिएंसी कंपनी की और बढ़ सकती है, तो इसलिए उस पर भी आपको नजर रखना होगा। अभी के लिए फिलहाल चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन भी जरूर दबाना। Okay bye.